कलर और टाइपोग्राफी का प्रॉब्लम को डिस्कस करने वाले और one of the most currently मैं देख रहा हूँ, एक graphic designer ने मेरे को अप्रोच किया था कि पूछ रहा था, सर जी मेरे को कलर चूज करने में बहुत मुश्किल होता है और टाइपोग्राफी मैं इमेज कट आउट कर लेता हूँ, इमेजरी भी बना लेता हूँ, इमेज कैसा भी मैं मैनिपुलेट कर लेता हूँ, बट जब कलर का बात आता है, टाइपोग्राफी का आता है, मैं सेम फॉन्ट यूज करता हूँ, सेम कलर थीम फॉलो करता रहता हूँ। तो इसके लिए आ, मैं इस वीडियो में पूरा आपको बताने वाला हूँ कि कैसे कलर को यूज करने वाला है। ऑलमोस्ट सभी को पता होगा कि हम लोग कलर साइकोलॉजी यूज़ करते हैं, टाइपोग्राफिक इमोशन यूज़ करते हैं, ठीक है, लेकिन उससे भी एक चीज़ हटके रहता है। देखिए आपको इमोशन पता है, बट एक फॉन्ट ज़्यादा बड़ा ले लिया, बड़ा दिख गया, उसमें कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा हो गया, बट कलर में भी सेम यूज़ करते हैं। क्या करते हैं, एक वाइब्रेंट यूज़ करते हैं, एक सॉफ्ट यूज़ करते हैं। मतलब उसमें क्या है, आप मिक्स कर रहे हो, दोनों टोन को मिक्स कर रहे हो। तो यहाँ पे मैं टाइपोग्राफी और कलर को कैसे चूज करना है वो बताने वाला हूँ, और क्लाइंट के लिए टाइपोग्राफी और कलर कैसे चूज करता हूँ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को पूरा देखना। आप लोग क्या करते हो ना, वीडियो का इंट्रो 10 सेकंड देखते हो, स्किप कर देते हो। ऐसा कभी भी मत करना, क्योंकि देखिए सिखाने वाला और सीखने वाला का एज मैटर नहीं करता। देखिए जो बड़ा आदमी सिखा सकता है वो छोटा आदमी नहीं सिखा सकता, जो छोटा आदमी सिखा सकता है वो बड़ा आदमी नहीं सिखा सकता। प्लीज़ एक माइंड पे रखिए, क्योंकि एन एफ creative भाई ने ऐसा बोला था बोल के, ठीक है। तो without further ado let's get to start.
तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने फ़ोटोशॉप ओपन कर दिया है। अब मैं फर्स्ट से बता रहा हूँ, मैं क्या एक न्यू क्रिएट करूँगा जिसमें से साइज़ लूँगा एस एम सोशल मीडिया लिखूँगा, ठीक है। मैं शॉर्टकट ले रहा हूँ और रेजुलेशन मैं 72 डाल रहा हूँ क्योंकि ये इसमें हो रहा है, स्क्रीन में डिज़ाइन करने वाला हूँ। स्क्रीन के लिए आर जी बी लूँगा, अगर आप प्रिंट के लिए यूज कर रहे हो तो कर सकते हैं। सिक्सटी बीट थर्टी बीट में से आप एट्टी बीट ही यूज करिए। वाइट बैकग्राउंड है, आर जी बी है, स्क्वायर पिक्सल है, ठीक है। स्क्वायर पिक्सल ही रखना इसमें क्योंकि रेशियो है ना अच्छा रहता है इसमें, देख सकते हैं एम बी इतना ही आ रहा है। तो ओके प्रेस करते हैं। अब मैं बता, जो चीज़ भी यहाँ पे बताऊँगा ना आपको क्लियरली ध्यान दे के सुनना है, ठीक है। फर्स्ट थिंग इसका ग्रे कर देता हूँ, ओके। ये हो गया क्या, आ, आ, हम लोग का कैनवास साइज। फर्स्ट अब देखिए मैं यहाँ पे लिख ही देता हूँ। फर्स्ट है हमारा कलर, ओके। उसके बाद है टाइपोग्राफिक और पैराग्राफ बोलते हैं, ठीक है, ओके। इसका कलर चेंज कर देता हूँ, वाइट से ब्लैक कर देता हूँ, ओके। वही कलर है, कलर हो गया, ठीक है। उसके बाद नीचे जाते हैं टाइपोग्राफी। मैं इजी स्टेप से बताने वाला हूँ, ये ट्यूटोरियल्स 10 मिनट तक ही रहेगा, आप 10 मिनट तक यहाँ पे रुके रहिए। देखिए अब कलर और टाइपोग्राफी में क्या होता है पता है, कलर एक चीज़ ऐसा है ना जो आदमी को अट्रैक्ट करता है। जैसे मैं एग्जांपल्स देता हूँ, मान लीजिए यहाँ पे मेरा चैनल है, कलर मैं अगर यहाँ पे वाइब्रेंट यूज करूँगा तो आदमी क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। मैं भी लिंक्डइन का ही एग्जांपल दे देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक डिज़ाइन ही ओपन करके रखा है। क्यों? देखिए यहाँ पे कलर क्या देखिए कितना अच्छे तरीके से यूज किया है, टाइपोग्राफी कितना अच्छे से यूज किया है, ट्रेंड को भी फॉलो किया है। तो इसमें क्या होता है ना, जब हम लोग डिज़ाइन बनाने बैठते हैं ये चीज़ हम लोग को ख्याल नहीं रहता है कि क्या यूज करना है। इसके लिए फर्स्ट मैं एक इमेज सेलेक्ट करता हूँ फैशन का, ठीक है, फैशन लिख देता हूँ सीधा। मैं कंटेंट पे कुछ भी नहीं जा रहा हूँ, ठीक है, कलर और इसमें जा रहा हूँ, इमेज में जाता हूँ। अब मान लीजिए मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, एक कोई सा भी फैशन में भी मॉडल्स लेता हूँ, ठीक है, जो कि हम लोग को बैकग्राउंड कट आउट करने में भी थोड़ा ईजियर हो। और माइट भी हम लोग इसमें से कोई एक ले सकते हैं, ठीक है, बट मेरे को बैक नहीं चाहिए। देख सकते हैं इस तरह का, सो मैं यही ले लेता हूँ। ओके, तो बैक ले लिया, कंट्रोल भी। ओके, मैं पेस्ट कर रहा हूँ, लेकिन आप लोग को क्या करना है, डाउनलोड करके यूज करना है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ यहाँ पे कलर का साइकोलॉजिकल। देखिए ये क्या है, यहाँ पे नेचुरल कलर यूज किया है जो कि बैकग्राउंड में यहाँ पे हाईलाइट हो रहा है। अब यहाँ पे क्या कर सकते हैं, एक चीज़ मैं यहाँ पे अभी जा रहा हूँ फिर से, अब यहाँ पे क्या लिखूँगा, कितने लोगों को पता होगा एडोबी डॉट कलर। ओके, ये एक कलर पैलेट्स जनरेट करके देता है यहाँ पे। ये भी एक आर्ट है कि कैसे कलर चूज करें, ठीक है। सो कितने लोगों को ऑलरेडी ये वेबसाइट के बारे में पता होगा, क्योंकि मैंने नहीं बताया, तो इसका सीधा डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा। अब देख सकते हैं कलर पैलेट। देखिए मैंने यहाँ पे ग्रीन पे इतना सारा रिसर्च किया है ना, इसके लिए मेरे को ऑलरेडी सजेस्ट कर रहा है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे कलर पे जाके ग्रीन लिख रहा हूँ मैं, सिर्फ ग्रीन लिख रहा हूँ। क्यों, अभी मैं फैक्ट बताता हूँ साइकोलॉजिकल, ठीक है। यहाँ पे ग्रीन में जाने के बाद हम लोग के पास इतना सारा ग्रीन्स है ना, मैं जाता हूँ ऑलवेज नेचर के साथ जाता हूँ, क्योंकि नेचर के साथ अच्छा कॉम्बिनेशन बैठता है। तो मैं यहाँ पे दो तीन कलर है, डार्क है, एक शेड है, ठीक है, शेड के हिसाब से आ रहा है, और एक म्यूटेड भी है। अब ठीक है, तो मैं डार्क ले रहा हूँ, कॉपी कर रहा हूँ। अब आते हैं फोटोशॉप में, यहाँ पे फोटोशॉप में आते हैं, देख सकते हैं मैंने रफ सिलेक्शन किया है, ठीक है, इतना खासा नहीं, बट आपको समझाने के लिए मैंने सेलेक्ट किया। अब इसका क्या करूँगा, मैं एक कलर लूँगा, सॉलिड एडजस्टमेंट कलर लूँगा, यहाँ पे क्या कर दूँगा, पेस्ट कर दूँगा जो चीज़ मैंने कॉपी किया था। अभी सिर्फ मैं बता रहा हूँ, तो थोड़ा सा इसको रिफाइन करने के लिए क्या कर देता हूँ, मास्क के अंदर जाके ब्रश टूल ले लेते हैं, ठीक है। ब्रश टूल थोड़ा सा छोटा करके मेक श्योर इसमें से भी हम लोग हार्ड लेंगे, क्योंकि एजेस हार्ड है यहाँ पे। ओके, तो इंटर प्रेस करते हुए मैं इसका छो थोड़ा सा पार्टी कट करने वाला हूँ, क्योंकि हम लोग के पास उतना टाइम नहीं है। ट्यूटोरियल्स में मेरे को जल्दी जल्दी दिखाना पड़ेगा आपको, तो स्किप कर दूंगा ये पार्ट, ठीक है। एक कट आउट हो चुका है। अब मैं इसको भी थोड़ा सा इसमें लिख देता हूँ, क्योंकि हम कंटेंट में नहीं जा रहे। अब देखिए यहाँ पे ग्रीन है, ग्रीन के साथ हम लोगों ने अटैच कर लिया। मोस्ट ऑफ पीपल क्या करते हैं, ग्रीन के साथ ग्रीन ही यूज करते हैं। आ, अभी इस चीज़ का ट्रेंड चला गया है। इसमें क्या करना पड़ेगा, ग्रीन के साथ कॉम्प्लीमेंट देने वाला कलर यूज करना पड़ेगा, या फिर जो वाइब्रेंट है इसके साथ, इसके पास में जो अपोजिट व्हीलर पे रहता है ना, उसको यूज करना पड़ेगा। तो हम लोग बैक जाएंगे और देखेंगे इसके साथ ग्रीन का अपोजिट क्या रहता है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, क्रिएट पे जाना पड़ेगा हम लोग को। अब देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग जाएंगे ट्राई कॉम्प्लीमेंट्री, स्पीड कॉम्प्लीमेंट्री में भी जा सकते हैं, डुअल स्पीड कॉम्प्लीमेंट्री में भी जा सकते हैं, बट मैं बोलता हूँ ट्राई पे जाइए। और यहाँ पे देखिए, जब भी आप ग्रीन ले रहे हो ना, बीच में से लीजिए ग्रीन, और मे बी आपको किस हिसाब से चाहिए उसी हिसाब से लीजिए। और यहाँ पे देख सकते हैं एक तो ये पिंकिश टोन्स में आ रहा है, ठीक है, पिंकिश मतलब नहीं बोल सकते इसको, देख सकते थोड़ा सा इधर जाएगा तो पिंकिश हो जाएगा। और यहाँ पे येलो आ रहा है। अब भी देखिए ट्रायड में थ्री कलर्स रहता है, ठीक है। और स्पीड कॉम्प्लीमेंट्री में आपको पास पास कलर ही दिखाई देता है। शेड्स ले सकते हैं, शेड ऑलवेज आपको काम आता है, जैसे कि लाइट से लेके डार्क तक रहता है। तो इसमें क्या करेंगे हम लोग, स्क्वायर में लेंगे। स्क्वायर में से अभी क्या करूँगा मैं, यहाँ पे देख सकते हैं ऑपोजिट, ऑपोजिट में रेड है और यहाँ से ब्लू का येलो है, रेड है, बट मैं यहाँ पे रेड नहीं चाह रहा हूँ क्योंकि थोड़ा सा वाइब्रेंट लग जाएगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, ब्लू ले रहा हूँ। अब ब्लू को मैं क्या करूँगा पता है, यहाँ पे सिंपली क्या कर दूँगा, इसको चेंज करके ऐसे डाल दूँ। अभी देखिए कितना कॉन्ट्रास्ट बढ़ गया है, मतलब इमेज में इतना कॉन्ट्रास्ट बढ़ जाता है ना कि सामने वाला को लगता है कि हाँ कुछ ना कुछ है यहाँ पे। तो देख सकते हैं अभी मैं कलर का फंडामेंटल क्लियर कर दिया हूँ। अगर आपको एक ही एक से लेके दो तीन कलर यूज करना है तो इसमें क्या कर सकते हैं, सेम चीज़ जाके कॉम्प्लीमेंट्री में जाइए, सीधा कॉम्प्लीमेंट्री में जाके आपको मान लीजिए येलो में चाहिए, येलो के लिए भी ब्लू है, मान लीजिए फैशन रिलेटेड है तो मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा स्किनी कलर में भी जो स्किन प्रोडक्ट बनाते हैं तो ठीक है, इसके लिए भी मैं दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, ये सियान कलर हाईलाइट हो रहा है और ये भी थोड़ा सा म्यूटेड है, तो इसको नहीं लूँगा, तो इसको लूँगा, कॉपी करता हूँ। अभी मैं दिखाता हूँ प्रोडक्ट में भी रख के, देख सकते हैं। कलर में जाएंगे, पेस्ट करूँगा। ये यहाँ पे अच्छा नहीं लग रहा है क्योंकि हमारा टाइपोग्राफी भी चला गया, टाइपोग्राफी के लिए बताता हूँ। और यहाँ पे जाऊँगा मैं स्किन, स्किन फेस, ओके, तो यहाँ पे आएगा, तो मैं एक चीज़ डाल देता हूँ कॉपी करके, मैं भी, हाँ ठीक है कॉपी कर रहा हूँ मैं, प्लीज़ कॉपी मत करिएगा, ये डिस्क्लेमर है इस वीडियो के लिए, ठीक है, आप लोग को समझ में आना चाहिए। तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं इस डिज़ाइन में मैं थोड़ा सा रफ कट कर दूंगा, ठीक है। इसको सिलेक्शन टूल से आया, ओके, ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल ने सेलेक्ट कर दिया। तो अभी यहाँ पे देख सकते हैं कितना हाईलाइट हो रहा है स्किन। अगर मैं इसको छोटा कर रहा हूँ तो भी कितना हाईलाइट हो रहा है यहाँ पे इमेज। इसको बोलते हैं कलर। तो आपको फैक्ट के हिसाब से अगर आप स्किन है, स्किन, स्किन का कलर देख सकते हैं। मैं फिर से बैक जा रहा हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं स्किन कलर रखिए नहीं रखिए नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा आपको, क्योंकि कलर एक ही कलर डाल के नहीं होगा। देखिए स्किन कलर डाल रहे हैं लेकिन जो इमेज में जो कंट्रास्ट रहता है वो ख़त्म हो जाता है। तो इसके लिए मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ। फिर से हम लोग, अ, उसी चीज़ में जाएंगे, ठीक है, फैशन वाले में, और इसको मैं बंद कर देता हूँ, ठीक है, ठीक है। ये हो गया हम लोग का वाइब्रेंट कलर। अब अभी टाइपोग्राफी के लिए मैं क्या जाऊंगा, यहाँ पे जाऊंगा फिर से ब्राउज़र में एक चीज़ दिखाने वाला, एक वेबसाइट रियली अमेजिंग है, तो आपके लिए बहुत ही बेटर रहेगा। फॉन्ट, फॉन्ट जो है बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे देखते हैं इसमें क्या होता है, आ, ये आपको दो फॉन्ट लेके कंपेयर करके आपको अच्छा एक टाइप फेस या फिर कॉन्ट्रास्ट वाला डिजाइन्स दिखाई देगा यहाँ पे, जो कि आपका टाइम सेव भी करेगा और जल्दी जल्दी सीखने के लिए मदद भी करेगा। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर मैं यहाँ पे जा रहा हूँ बैलेंस कॉन्ट्रास्ट, नीचे आ रहा हूँ more similarity, sim similar, very similar, so मैं यहाँ पे जा रहा हूँ मोर हाई कॉन्ट्रास्ट। अभी देख रहा हूँ हाई कॉन्ट्रास्ट जा रहा हूँ, यहाँ से हाई कॉन्ट्रास्ट ही रहता है, तो इसको मैं रीजनरेट कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए कमाल, ये जनरेट करके देगा। देख सकते हैं यहाँ पे फैशन, फैशन मतलब क्या है, हम लोग के पास एक स्लैब, स्लैब फॉन्ट दे दिया है इसने। स्लैब का मतलब क्या है, जोयमेंट, फनी, सीरियसनेस भी रहता है, क्योंकि जस्ट लाइक मैंने ऑलरेडी साइकोलॉजिकल फैक्ट बता दिया है, तो एक वीडियो है वहाँ पे टाइपोग्राफी का, उसमें देख सकते हैं। और ये फॉन्ट है ना, ये हम लोग को नहीं चाहिए, तो मैं इसको लॉक कर रहा हूँ, फिर से जनरेट कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं एक फॉन्ट दे दिया है इसने, मे बी इसने नेम भी लिखा होगा कहीं पे, क्योंकि ये फॉन्ट भी देता रहता है, तो अभी फ़िलहाल के लिए नहीं दे रहा है। तो इसमें देख सकते हैं थिन फॉन्ट यूज, यूज हुआ है। क्या कौन सा फॉन्ट है आप मेरे को बताइए, पाँच सेकंड के लिए होल्ड कर रहा हूँ। सेन सेरिफ फॉन्ट या सेरिफ फॉन्ट है, कौन सा है पता चला, सेन सेरिफ फॉन्ट है, ठीक है। तो ये मॉडर्न है, तो आप क्या कर सकते हैं, इसमें से दो कॉम्बिनेशन यूज कर सकते हैं। अब मैं इसको जा रहा हूँ, सीधा कॉपी कर देता हूँ, जो कि आपको पता चलेगा। यहाँ पे आ रहा हूँ और जो कलर है, कलर के जगह पे इसको डाल रहा हूँ और नीचे आ रहा हूँ, और मेट को भी मैं क्या है, पेयरिंग मेट को भी नीचे ही लिख रहा हूँ, ठीक है, टाइपोग्राफी के साथ, जबकि आपको पता चलेगा कि कैसे ये हुआ है बोल के। एम को थोड़ा बड़ा कर देता हूँ और टाइपोग्राफी, ठीक है।
और इसको थोड़ा बड़ा करेंगे, ऐसा बड़ा नहीं करना है, ठीक है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, फिर से टी प्रेस करना पड़ेगा, यहाँ से लीजिए और सिक्सटी परसेंट में भी इस हिसाब से करिए। अब मैं एक टाइपोग्राफिकल ट्रिक्स भी बताने वाला हूँ, ठीक है। अब यहाँ क्या था, थिन फॉन्ट था, तो इसको क्या करेंगे, अगेन फोटोशॉप में जाएंगे, मैं इसको ओ सॉरी कंट्रोल जेड करूँगा, कमांड जेड, और यहाँ पे जाऊँगा। मेरा एक फेवरेट फॉन्ट है, आपको पता ही होगा, डाइकोन, ठीक है। डाइकोन यूज़ नहीं करनी है, अगर आपको डाइकोन यूज़ करना है तो कर लीजिए, बट मैं यहाँ पे टमाटो गोट्रिक्स पे जाने वाला हूँ और इसको कर दूंगा बोल्ड से सीधा मैं रेगुलर, ओके। अब देखिए एक बात ऑलवेज मैं बता रहा हूँ, अगर यहाँ पे मेरा मान लीजिए, मैं एक लेयर लेके ही समझा देता हूँ, ब्रश टूल, ओके ठीक है। हाँ अब देखिए मैं एक चीज़ बताने वाला, ध्यान दे के सुनिए। जो ये फॉन्ट का साइज़ कितना है, सिक्सटी परसेंट। जो आपका हेडर इसका साइज़ है सिक्सटी परसेंट, मतलब सिक्सटी परसेंट हेडर है। हेडर है होने के बाद क्या होना चाहिए हम लोग का, उसके बाद सब हेडर रहता है। सब हेडर आपको लेना है थर्टी से ट्वेंटी, मतलब इसको डिवाइड कर दीजिए थ्री से, मतलब सिक्सटी डिवाइडेड बाई थ्री कितना होगा, ट्वेंटी, ठीक है, ट्वेंटी लेना है। उसके बाद अगर आपके पास इधर बॉडी टेक्स्ट है तो ट्वेंटी डिवाइडेड बाई आपको क्या करना है, फिर से थ्री करना है। तो इसका मतलब कितना निकलेगा पता नहीं, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस मतलब आठ तो आना ही पड़ेगा, आठ तिया चौबीस मतलब आठ छः तक रख सकते, सात तक रख सकते, लेकिन मैं आठ पीटी यूज कर रहा हूँ, ठीक है, पीटी बोलते हैं इसमें मेजरमेंट पे। तो इसको हम लोग एक बार ट्राई करके देखते हैं, इसको यहीं पे रख रहा हूँ, ठीक है, छुपा के <laughs> ऐसा नहीं है कि तो बॉडी टेक्स्ट के लिए मैं फैशन के लिए यहीं पे जाऊँगा, थोड़ा सा कुछ स्किन का बारे में ले लूँगा, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। और फिर से मैं यहीं पे जाऊँगा, कंट्रोल भी करूँगा, इसका भी थोड़ा नीचे लूँगा, इसको भी देना, ये भी हो गया, इट्स इट्स कितने सारे टेक्स्ट ले लिए मैंने। तो इसको क्या कर दूंगा मैं, पूरा चीज़ को लेफ्ट अलाइन कर दूंगा, ठीक है, ये हो गया। अब इसको यहाँ पे लेके आके रखेंगे। अब मैं क्या करने वाला हूँ देखिए, ये हो गया सिक्सटी परसेंट था, तो अब मैं इसको करूँगा एट्टी परसेंट। एट्टी परसेंट का तीन चौथाई क्या कितना होता है, made made in simple typographical बोल रहा था, तो इसको क्या कर दूंगा एट्टी डिवाइडेड बाई थ्री, मतलब साठ हो गया, साठ दस ये बीस चौबीस तक हो सकता है, चौबीस पच्चीस हो सकता है, आप कर लीजिए। मैं चौबीस रख रहा हूँ, इसका चौबीस रख रहा हूँ, और इसको मैं क्या कर रहा हूँ, बोल्ड कर रहा हूँ। आप वही फैमिली फॉन्ट यूज करना है, बोल्ड करता हूँ और इसको करता हूँ। अब क्या कर दूंगा, चौबीस है तो इसको आठ ही करूँगा, और इसका थोड़ा सा पेयरिंग पे चेक करते हैं, ठीक है। और ये हो गया हम लोग का थर्टीन है, थर्टीन है मतलब टेन तक कर देते हैं, थोड़ा क्लोजअप रहेगा। अब देख सकते हैं कितना मस्त, देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। जब अब आप इस, इसको थोड़ा सा बड़ा करोगे ना, मैं समझा रहा हूँ सिर्फ, देखिए अभी कितना कॉन्ट्रास्ट आ रहा है डिज़ाइन में, कितना कॉन्ट्रास्ट आ रहा है। छोड़ दीजिए इमेज क्या है क्या है पता नहीं, जो हम लोग रूल यूज कर रहे हैं ना उसका वजह से क्या हो रहा है यहाँ पे देखिए। सिर्फ वो चीज़ को कॉन्सेप्चुअल रखना है और कलर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा टाइपोग्राफी कैसे चूज करना है और कैसे हम लोग को कॉन्ट्रास्ट दिलाना है बोल के। अभी देखिए मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताने वाला हूँ। हेडर जो रहता है ना वो मेन कंटेंट रहता है, सब हेडर रहता है, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन रहता है, और जो बॉडी टेक्स्ट रहता है ना, जो उसके बाद प्रोडक्ट का बारे में होता है, वो उतना वैल्यूएबल नहीं रहता है। तब वैल्यूएबल रहता है जबकि प्रोडक्ट को दिखाना होता है। यहाँ पे प्रोडक्ट कुछ भी नहीं है, इसके लिए तो मैं तो सब हेडर को मैं हेडर के साथ थोड़ा सा अटैच करना चाह रहा हूँ, क्योंकि लगे कि रीड में आना चाहिए, ठीक है। और इस चीज़ को आपको ध्यान दे के करना पड़ेगा, क्योंकि टाइपोग्राफी ये है। थोड़ा सा और नीचे लेके आता हूँ और देखिए यहाँ पे इतना मज़ेदार टेक्स्ट हो गया है। अगर यहाँ पे आप शेप भी यूज करोगे ना, इतना अच्छा दिखता है। अभी शेप्स का बात नहीं कर रहे थे, लेकिन शेप्स एक डाल देता हूँ इसमें से। अब मैं जा रहा हूँ, ये नहीं जाऊँगा, स्किन कलर ही ले लेते हैं, ठीक है, स्किन कलर ले लेते हैं। और यहाँ पे मैं स्किन कलर नहीं लेने वाला हूँ, क्योंकि ऑलरेडी बता दिया था। वही मैं मिस्टेक्स कर रहा हूँ, जानबूझकर मिस्टेक कर रहा हूँ। आप लोग को कमेंट करके बताना है सर यहाँ पे ये चीज़ यूज़ नहीं करना था बोल के, ठीक है। अभी ब्लू में जा रहा हूँ, क्योंकि हम लोगों ने ब्लू शेड यूज़ किया था। अब मैं ले रहा हूँ थोड़ा सा लाइट ब्लू, फिर से जा रहे हैं फोटोशॉप, यहाँ पे गया मैं, कलर को पेस्ट कर दिया। अब देखना कि कैसे सिंक होता है डिज़ाइन के साथ। देखिए कुछ भी नहीं है, ये शेप भी इतना मॉडर्न भी नहीं है, ठीक है। देखिए कितना सिंपल एंड क्लीन दिख रहा है। इसको बोलते हैं colour choosing process and typography कैसे यूज करना है। अगर यहाँ पे आपको चाहिए तो ये क्या है, फॉन्ट है ना, इसको भी बड़ा छोटा कर सकते हैं, पेयरिंग को भी अलग तरीके से लिख सकते हैं। बताऊँ कैसे, इटैलिक कर दो, बस इतना हाईलाइट होना चाहिए कि हाँ ये चीज़ हो। अगर कलर देखा मैंने बोला था, यहीं पे जाके मैं अभी क्या करूँगा, डार्क ले दूंगा तो इतना अच्छा दिखेगा, देख सकते हैं। बट ये बेसिक चीज़ है, ठीक है, बेसिक फंडामेंटल आपको क्लियर होना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही सिखा पाया हूँ आज। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सीखेंगे, शेप भी सीखेंगे और मैं वीडियो एडिटिंग का क्लास भी लेने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए NAF creative को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर दीजिए। So see you on the next video.